Hey guys welcome back to my channel. तो गाइस आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आपका जो सैंड पेपर है वो कैसे यूज़ होता है, कहाँ पे यूज़ होता है और वो किस किस चीज़ों से यूज़ होता है। तो गाइस वो मेनली तो पेंसिल और पेपर स्टम्प को रब करने के लिए होता है, तो वो काफ़ी यूज़फुल होता है। तो वो जो ब्लैक पार्ट होता है आपका पेपर स्टम्प का, वो अच्छे से जो है रब हो जाता है। तो आप उसको रब करके अच्छे से जो ब्लेंडिंग स्टम्प है वो वाइट कर सकते हो। ऐसा आपको गाइस जब ब्लेंडिंग स्टम्प आप ख़रीदते हो वहाँ पे ही आपको मिल जाता है साइड में, और आप बाय भी कर सकते हो गाइस। बहुत बड़ा भी आता है, अगर आपको नहीं मिलता है तो ऐसा आपको मिल जाता है जब आप पेंट्स की शॉप में जाते हो कोई भी। तो ये तो बहुत ही बढ़िया, मैं तो यही यूज़ करता हूँ क्योंकि इसका जो सैंड पेपर है काफ़ी इफ़ेक्टिव है। तो आप अच्छे से जो है रब कर सकते हो। आपको थोड़ा संभाल के करना पड़ेगा, लेकिन अच्छे से तो बिल्कुल हो जाता है रब ब्लेंडिंग स्टम्प, तो इजीली आप कर सकते हो गाइज। तो ये तो गाइज आप बिल्कुल अच्छे से कर ही सकते हो, जैसे कि मैंने आपको दिखाया। अब मैं बड़े ब्लेंडिंग स्टम्प अगर आप बैकग्राउंड शेड करते हो तो बैकग्राउंड को शेड करने के बाद भी आप अच्छे से जो है ऑप्ट कर पाते हो, तो वो अच्छे से जो है रब हो जाता है सैंड पेपर से। तो ये सैंड पेपर तो बहुत ही जो होता है यूज़फुल होता है। मैं तो ये बड़ा वाला ही यूज़ करता हूँ क्योंकि छोटे में तो अच्छे से नहीं हो पाता है इतना। तो अब मैं आपको गाइस जो है पेंसिल से करके बताऊंगा कि पेंसिल से आप कैसे कर सकते हैं गाइस। तो ये तो गाइस आपको ऐसा मिल ही जाता है, ठीक है। अब ये इसमें तो जो है आपको थोड़ी बहुत मिलती है, चार पाँच या दस बीस पेजेस मिलते हैं, तो आप इसको पेंसिल में भी यूज़ कर सकते हैं गाइस। तो वो तो काफ़ी अच्छा होगा अगर आप पेंसिल में ही यूज़ करें। तो मैं आपको रब करके बताता हूँ, ये काफ़ी ग्रेफाइट ऑप्ट कर लेता है क्योंकि इसके जो टेक्सचर होता है उसके कारण ये अच्छे से बिल्कुल हो जाता है। अगर आपको करना होता है तो आप कर सकते हो अच्छे से बिल्कुल सैंड पेपर पे यूज़ करके उसकी जो लीड है वो बिल्कुल शार्प पॉइंट कर सकते हो गाइस। और तो गाइस ब्लेंडिंग स्टम्प से इस पर आप कर सकते हो, लेकिन इतनी अच्छी इफेक्ट नहीं मिलेगी। तो ब्लेंडिंग स्टम्प्स के लिए तो गाइज़ ये बहुत ही बढ़िया होगा, अगर आपको लेना है तो आप ज़रूर ले सकते हैं, वर्थ बाइंग है। तो गाइज़ अगर आपका, आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करके जाना, चैनल पे नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर देना गाइज़। गाइज़ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much for watching, bye.